एक्चुअली वैक्सीन लेने में कोई टेंशन नहीं है, बट जो उसका जो सुई होता है ना वो थोड़ा सा मतलब ऐसा। हे गाइस व्हाट्स अप, कैसे हो, कसकाय केम show and welcome back to the channel. I hope so आप सब लोग बढ़िया करते रहोगे। एंड जैसे आप लोगों ने टाइटल देखा, यस वैसे ही आज हम लोग जा रहे हैं वैक्सीन लेने के लिए। एक्चुअली बहुत टाइम से मैं ट्राई कर रहा था बट फिर मिल नहीं रहा था। 18 प्लस बाद अभी आज ट्वेंटी फर्स्ट है एंड आज से लाइक अलाउड हो चुका है। एंड अच्छी बात यह है कि मुझे वैक्सीन के लिए जो अपॉइंटमेंट था वो मिल चुका है। एंड फिलहाल हम लोग जा रहे हैं वैक्सीन लेने के लिए, तो ज़्यादा टाइम वेट नहीं करते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरा वैक्सीन सेंटर मेरे घर से थोड़ा दूर था एंड इसीलिए मॉम ने बोला कि हम लोग बाइक से नहीं जाएंगे, हम लोग जाएंगे ऑटो से। एंड वो नहीं चाहती थी कि मैं अकेला जाके वैक्सीन लूँ, इसीलिए वो मेरे साथ आई थी। लोकेशन ज़्यादा दूर नहीं था, अपॉइंटमेंट मिला था मुझे तीन से चार बजे के बीच का। एंड लोकेशन पे पहुंचने के लिए हम लोगों को जस्ट ओनली पंद्रह मिनट लगे क्योंकि ट्रैफिक नहीं था एंड ऑटो से जल्दी पहुंच गए। टीएमसी स्कूल के अंदर मुझे अपॉइंटमेंट मिला था, स्कूल रोड से थोड़ा अंदर था, तो जब हम लोग वहां पे पहुंचे तो ढूंढने को थोड़ा तकलीफ हुआ, बट कोई बात नहीं, लोकल से हम लोगों का हेल्प कर दिया, हम लोगों को वो जगह ईजिली मिल गया। वहाँ पे जाने के बाद ना उन लोगों ने पूछा कि लाइक ऑनलाइन है कि ऑफलाइन है। ऑनलाइन मैंने बुक किया था तो इसीलिए मैंने ऑनलाइन बताया, उनको अपॉइंटमेंट नंबर बताया। फिर उन लोगों ने एक लाइक वाउचर बना के दिया। वो वाउचर लेने देने के बाद बोला कि आपको जाना पड़ेगा टीएमसी के क्लिनिक में। टीएमसी क्लिनिक वहाँ से ज़्यादा दूर नहीं था, पास में ही था, बट ढूंढना थोड़ा मुश्किल था क्योंकि वो थोड़ा अंदर था। बट जब मैं वहाँ पे पहुँचा तो वहाँ पे लाइक कुछ लोग बैठे थे जिन लोग ऑलरेडी वैक्सीन लगा चुके थे। मैंने जब वाउचर बताया तो मेरा नंबर जल्दी आ गया बस। एंड वैक्सीन लगाने के लिए मैं वहाँ पे गया तो सिस्टर वहाँ पे नहीं थी और डेफिनेटली वहाँ पे कोई नहीं था, तो सिस्टर थोड़ा ब्रेक लिए थे। लेकिन जो जगह आप लोगों को दिख रहा है कुछ इस तरीके से था। मैंने वैक्सीन जो लिया वो था कोविशील्ड वाला वैक्सीन एंड सिस्टर ने इस तरीके से वैक्सीन लगाया कि मुझे पता भी नहीं चला कि वैक्सीन लगा है। जब बस वो थोड़ा सा निकाल रही थी तब मुझे लाइक थोड़ा सा दर्द हुआ वो टाइम पे, बाकी कुछ भी तरीके का तकलीफ नहीं हुआ। हे गाइस, तो अभी फाइनली वैक्सीन लेके हो चुका है। अभी मुझे बोला है यहाँ पे वेट करने के लिए समवेयर अराउंड कुछ थर्टी मिनट्स, फिर इसके बाद यहाँ से निकल सकते हैं। बट uh, अभी तक तो दुखा नहीं है, पता नहीं, देखते हैं दर्द होगा कि नहीं होगा। एंड uh, दो कैप्सूल दिया है जो कि लाइक uh, आज रात को एक लेना है, एक कल लेना है। नॉर्मली पेन किलर है। एंड बाकी ये नॉर्मल म्यूनसिपैलिटी का स्कूल था तो जहाँ पे मैंने वैक्सीन लिया है, मैंने ऑनलाइन बुक किया था। मैं आप लोगों को सारी डिटेल्स देता हूँ घर पे जाने के बाद। एंड मेरे साथ मेरी मॉम आई है।
हे गाइस, अभी मैं वैक्सीन लेके घर पे आ चुका हूँ एंड यस अभी थोड़ा बहुत दर्द हो रहा है यहाँ पे। जब भी मैं वहाँ पे था तभी कुछ नहीं हुआ था, बट धीरे धीरे स्टार्ट हुआ है। जो भी चीज़ है मैं आप लोगों को अपडेट करूँगा, बट जो एक्सपीरियंस था मेरा वो वैक्सीन लेने का वो काफ़ी अच्छा था। लाइक मुझे पता भी नहीं चला कि कभी वैक्सीन लग गया। एंड पेन किलर दिया है ऑफ कोर्स साथ में, जो कि अभी लेना है। Uh, साथ में एक और चीज़ है कि वैक्सीन क्यों लिया उसके बारे में अगर बात करें तो uh, आज नहीं तो कल सब लोगों को लगाना पड़ेगा, इसके बिना मतलब आप लोगों को बोलते ना कोई और ऑप्शन नहीं है। सो वैक्सीन तो लेना पड़ेगा। एंड मेरे लिए वैक्सीन लेना इसीलिए ज़रूरी था क्योंकि आगे चल के फ्यूचर में मैं जाने वाला हूँ अब्रॉड डेफिनेटली, या कहीं पे भी बाहर ट्री ट्रिप पे या टूर करने के लिए जाएंगे तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा इसका ज़रूरत पड़ने वाला है। अभी से ही बहुत सारे जगह पे लाइक जब भी चेकिंग होता है तो पूछा जाता है कि वैक्सीन आपने लिया है नहीं लिया है, तो वैसे ही चीज़ है। इवन जब मेरा काम जो है वो भी इधर उधर घूमने वाला है तो बेटर चीज़ है कि वैक्सीन लिया रहेगा तो एक्स्ट्रा सेफ्टी का श्योरिटी मिल जाता है। आ, तो मैं आप लोगों को यही बोलूँगा कि आप लोग ने भी अगर नहीं लिया है तो definitely go for it and vaccine ले लो। एटलीस्ट पहला डोज तो ले लो, दूसरा डोज के बारे में देखेंगे जब भी आएगा, जब भी ऑप्शन होगा तभी देखेंगे। अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ कि वैक्सीन का ये जो बुकिंग था वो किस तरीके से हुआ। तो मैंने उसके लिए यूज़ किया था आरोग्य सेतु ऐप एंड वहाँ पे मैंने अपना पूरा डिटेल रखा था पहले से ही। तो जैसे ही कल लाइक मेरी सिस्टर ने मुझे बोला कि वैक्सीन मिल रहा है अपने एरिया में, तो मैंने फटाक से ओपन किया, वहाँ पे मेरे एरिया का कोड डाला। बट चीज़ ये था कि वो थोड़ा सा दूर था मेरे घर से, लाइक अगेन वो विवियाना मॉल के पीछे जो लक्ष्मी नगर है वहाँ पर था। मुझे लगा कि यहीं आसपास में रहेगा एंड स्लॉट था एंड 72 वैक्सीन बता रहा था डोज वन, तो मैंने फटाक से बुक कर लिया। मैंने ये नहीं सोचा कि कहाँ पर है, क्योंकि आ, मैंने ये चीज़ देखा कि बहुत सारे लोग दूर से, इवन कल्याण से भी लोग यहाँ तक आ रहे हैं वैक्सीन लेने के लिए। तो सेम चीज़ मैंने भी ले लिया। एक्चुअली वैक्सीन लेने में कोई टेंशन नहीं है, बट जो उसका जो सुई होता है ना वो थोड़ा सा मतलब ऐसा डर लगता है उससे कि वो चुभेगा तो कैसा लगेगा, क्या चीज़ होगा वो। बट स्टिल इट्स ओके. जब वैक्सीन लिया तो पता नहीं चला, बट इसके बीच में जब भी वो निकाल रही थी ना तभी मुझे कुछ थोड़ा सा दर्द लगा, बट जब वैक्सीन दिया तो पता नहीं चला। एंड अभी सब चीज़ ओके है, थोड़ा सा लाइक शॉर्ट ऑफ एक ड्रॉप ब्लड समथिंग कुछ तो आया था, बट अभी से सब चीज़ फाइन है, ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अभी तो लोग ज़्यादा ये करके यही बोलते हैं कि दूसरे दिन को पता चलता है कि जो भी चीज़ है, तो स्टे ट्यून फॉर टुमारो कि कल क्या होने वाला है वो आप लोगों को मैं बताऊंगा। बट फिलहाल अभी के लिए तो ज़्यादा कुछ नहीं है। एंड वैक्सीन लेने के बाद एक चीज़ और है कि लाइक आपको खाना पीना जो भी चीज़ है वो प्रॉपर लेना चाहिए। इवन वहाँ पे मुझे जो सिस्टर थी उसने भी ये बताया कि खाना नहीं खाया रहेगा तो वैक्सीन दे नहीं सकते, या फिर जब भी आप वैक्सीन लेते हो उसके बाद अच्छे से खाना खाना चाहिए। तो ये चीज़ मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा। So that's it for the video. I hope so ये वीडियो या ये Vlog छोटा सा आप लोगों को पसंद आया रहेगा। एंड uh, आप लोगों को पता है कि please do like and subscribe to our channel and stay tuned for next vlog. Bye bye.